ध्यान रखने योग्य जरूरी बातें समय निकालकर जरूर सुनें। पहली, सुबह खाली पेट ठंडा पानी नहीं पिएं, ये शरीर को नुकसान पहुंचाता है। दूसरा, दालचीनी का इस्तेमाल करने से वजन कम होता है। तीसरा, अगर बच्चा रात को सोता नहीं है तो उसे शहद चटाएं। चौथा, अगर शरीर से पसीने की बदबू आती है तो गुलाब का अर्क पानी में मिलाकर नहाएं। पांचवा, अगर हड्डियों में कमजोरी महसूस होती हो तो सोयाबीन खाएं, हड्डियां मजबूत होती हैं। छठा, मोटापा बढ़ रहा हो और पेट लटक रहा हो तो नाभि में तेल लगाएं, कुछ दिनों में आराम मिलने लगेगा। सातवां, ठंडे दूध की जगह गर्म दूध पिएं, गर्म दूध पीने से हड्डियां मजबूत होती हैं। आठवां, कड़वी चीज़ों के इस्तेमाल से सेहत अच्छी रहती है और ज़्यादा मीठी चीज़ें खाने से इंसान मौत के करीब हो जाता है। नौवां, अगर आपके बाल झड़ने लगे तो चावल के मांड से बाल धोएं, इससे बाल झड़ना बंद हो जाएंगे और मुलायम भी होंगे। दसवां, खाने में प्याज ज़रूर खाएं, इससे हम दिल की बीमारियों से बचते हैं। ग्यारहवां, शहद के अलावा हर मीठी चीज़ नुकसान करती है। बारहवां, नहाने से पहले नमक चख लें, खारिश नहीं होगी। तेरहवां, रोज़ाना रात को चेहरे पर कच्चा दूध लगाएं, चेहरा साफ और चमकदार होता है। चौदहवां, रोटी को हमेशा धीरे धीरे चबाकर ही खाएं, पेट व कमर की चर्बी कम हो जाएगी। पंद्रहवां, खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा खा लें, खाना जल्दी हजम हो जाता है। सोलहवां, अगर आप अपने वजन को कम करना चाहते हो तो ये तीन चीज़ें ज़रूर खाएं। पहली नींबू, दूसरी बंद गोभी, तीसरा खीरा। सतारवां, अगर आपको भूख नहीं लगती हो तो मरुआ के पत्ते खाएं, भूख लगने लग जाएगी। इन पत्तों को धनिया पुदीने की चटनी में भी डाल सकते हैं। अठारहवां, अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो बीच-बीच में थोड़ी बहुत कड़वी चीज़ें भी खाया करें। उन्नीसवां, पानी से शरीर की कई बीमारियां दूर होती हैं, इसलिए पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए।
बीसवां, सुबह या शाम को सैर ज़रूर करें। सैर करने से शरीर हमेशा स्वस्थ रहता है। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी आपको सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।